क्लास टेंथ के बोर्ड एक्जाम को टार्गेट करते हुए हमने एक मैस में कुश्चन की सीरीज तयार की यानि हर चैप्टर के कुश्चन को मैंने टाइप वाइज तरीके से बिलकुछ सीरीज में बनाए है टाइप वाइज तरीके से यह होता है कि हमें पता चलता है कि कुश हमें किस-किस प्रकार से पूछे आ सकते हैं तो जब वो टाइप वाइच होंगे और उनकी कुछ सब कोश्चन होंगे यानि कि एक कोश्चन मैं आप यहां पर समझाओंगा उसके बाद दो या तीन कोश्चन या इससे भी ज्यादा कोश्चन आपको मिलेंगे आपको करने के ल स्टार्ट करते हैं आज हम लोग स्टैक्स संखेकी का टाइप नमबर वन यो है समांतर माध या एरिथमेटिक में कहें या फिर में कहें तीन नाम हैं समांतर माध्ड माध्ड और और तीनों नाम एक ही चीज़ के हैं ठीक है तो कुछ भी पूछा जाए हमें काम वस्वई कर तो प्रेचछडों का योग यानि जतने भी नंबर दिये गए हैं उनको हमें संब करना है इनि जोड़ना है उसके बात जितने वह वह टूटल नंबर कितने हैं है six है seven है जितने भी हैं उससे उसको divide करना है और फिर जो हमें answer मिलेगा वह हमारा क्या होगा समानतर माध्ध समानतर माध्ध को हम x और उपर बार यानि कि ऐसे डिनोट करते हैं x और उपर एक लाइन तो यह हो जाएगा हमारा समानतर माध्ध या फिर इसको संफ माध्ध भी हम कह सकते हैं यानि कि मीन Plus में तो मीन या फिर उसको और focus का भी यही वह होता है जितने भी नंबर दिये गए उनका सम और जितने भी हैं एक हैं दो हैं तीन हें जितने हैं उसको उससे मातिके तीन नाम होते हैं yainि माधि कहें य ΈAdd करी असे निकी मीन आरिफ्मेटिक मीन या फिर एकर तीनो का तीनो जो है फार्मुला होता है बिलकूल सेम ही होता है तो उसका फार्म्ला होता है होता है समंतर अमाधि पराबर प्रेchester का योग यादि sum of observation the observation upon नमबर आप्जेरवेश्न यहां बविखकर यहां पर क्या हम संख़य वर्ड यूज्ट कर सकते हैं संख़य यहां यूझ कर सकते हैं तब सारी संख़य ही दियों कभी कभी क्या होता कि जब next type पढ़ेंगे उसमें क्या का मालीची यहां पर यह four numbers दे दी गई साथ में इसकी जगे पर लिख दिया गया हमारा संख्याओं का योग बटे संख्याओं की कुल कितनी संख्या है अब बात कर लें जो क्वेश्चन होगा वह समांतरमाद का टाइब नंबर फस्ट कैसे पूछा सकता है उसमें यह हो सकता है कि आपको सिर्फ नंबर दे गई है जनल नंबर दे दिया गया हो पांच छे साथ जित निवियो उससे उनको जो सम होगा उसको हमें डिवाइड करना पड़ेगा जैसे कि यहां पर पांच विद्यार्थियों की जो हाइट है वो क्रमसा क्या है सव है 120-135-140 और 150 सेंटीमिटर है यानि कि चाहे मादिप कहा जाए या समांतरमादिप कहा चाहे और सब को काम हमारा वही करना है तो करेंगों क्या प्रेचनों का योग यानिकी सब को क्या कर लेंगे हम यहां पर भी हम कर लेंगे हैं 개 अ कर लेंगे तो टोटल 5 numbers हैं तो यहां फिर 5 से क्या करेंगे इसको divide अगर 6 होते हैं यहां पर कोई और number माल जी लिखा होता 160 लिखा होता तो हम क्या से divide करते हैं यहां पर 6 से divide करते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं है तो हम सिर्फ 5 से डिवाइड करेंगे आप सबको एड कर लेंगे और देखतें कितना जब हम इसको एड करेंगे तो आ जाएगा हमारा 645 और फिर हमें इसको क्या 5 से डिवाइड करना है जब हम 5 से इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा जो आएगा 129 129 हमारा क्या हो जाएगा समांतर मात कहें या फिर में कहें आपको यहां यह भी बता देंगे जो समांतर मात होगा उसको हम X-bar से denote करते हैं तो हमारा जो answer होगा X-bar यानि समांतर मात easy code केता होगा one case के लिए जो question आपको दिख रहे हैं यह questions आपको करने हैं और इसका answer हमें comment box में बताना होगा हम आपको बताएंगे कि आपके answer जो है वो सही है या फिर गलत है तो प्लीज इन question को जरूर करिए और अपनी तहरी को और बहतर